कि यह गाइस मैं इंदर 24x7 एबरीफिंग से सवगत करता हूं आप सब लगों का अपने यूटीब चैनल पे तो हम फिर से वापसी आ चुके हैं लेकर एक नहीं वीडियो जो कि आसूज जैनफोन से देख पाने कि इस टाइम पे जो इंस्टाउड वर्जियोन है वह 084 इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखेंगे कि इसे 084-87 सिरफ डेल्टा या ओटीए पैकेज के थूरू रादर दैन फॉटा अगर सीड हुई या वो मेरे एंट पर भी तक हुई नहीं है या फिर फू बिल्ड नमबर यह 084 और तो सबसे पहले आपको कहां से डाउनलोड करने है वगारा वगारा तो उसके लिए मैंने एक डेडिकेटिड आर्टिकल अपने ऑफिशे ब्लॉग पे ड्राफ्ट किया हुआ है या वोट से क्रियेट किया हुआ है जिसका यूरल आपको नीचे दि तो बेसी के लिए अच्छी बार यह है कि यह पटिकलर जो मैं OTA और डेल्टा पैकेज आपको दे रहा हूँ यह तीन वर्जिन के लिए अवेलेबल है अगर आप 063 पे हैं तो यूजिंग यह 642 का 642 MB का डेल्टा पैकेज डाउनलोड कीजिए आप डारेक्ली 087 पे हो डेटा जसे से डाउनलोड कीजिए और अपडेट कर लीजिए चेंज लॉग जो अभी तक मुझे पता चला है वह सिरफ सेप्टेंबर 2020 का सेक्यूरिटी पैज है अगेन अब बात आते कि कहां से डाउनलोड करना है तो अगेन आपको बता दूं यह ऑफिशल आसूस की 54 पर यह यह उस करें गाने के बाद ऐसके डाउनलोड करने के बाद आपको इस पौटिकुलर रक्राइब को कॉपी करके रीनेम करना वो आपको나र्बाइब से हैं मारे शोचल श्यांडल्स आप कर सकते हैं та साइन टाउन ककote कडे मैंने और्री 5500 डाउनलोड की है जैसे कि मैं 084 पे हूँ तो 87 पे तो चलिए मैं आपको file manager के थूख confirm भी करवा देता हूँ सबसे पहले चलते हैं download में तो जब आप उसे download करोगे तो जो end में आएगा वो लिखा आएगा photo.zip तो आपको क्या करना है इसे rename करना है तो time को cut down करने के लिए मैंने अल्रड़े रीनेम करके उसे internal storage पे move on भी कर दिया आपको यहां पर करके आप अपने file manager के base पे उसे rename कर दीजिए उसके बाद rename करने के बाद just move to the internal storage वो भी मैं आपको confirm करवा देता हूँ एक बार तो यह वो particular file जो मैंने आपको बोला था कि 087-user.zip पे उसे rename कर लीजिए एक बार फिर से confirm कर वा देता हूँ तो यही यह particular file जब मैंने उसे rename कर लिए इसके बाद हम directly अपने phone को reboot करेंगे बट बट रीबूट करने से पहले दो चीज़े कई users गोलें के भाई इसके बाद चेंज होता है कि नहीं और इसके इलावा जो वाइडवान सर्टिफिकेशन है मेरे एंड पे L3 है वो भी चेक कर लेंगे कि L1 में चेंज होता है कि नहीं कहीं के एंड पे तो L1 ही है तो L1 ही रहेगी most probably बट मैं अपने एंड पे जैरिफाई करना चाहता हूं तो चली है मैं अपने phone को एक बड़ी रीबूट कर लेता हूं रीबूट करते सारी मुझे वह particular prompt देखने को मिलेगा कि system file update detected and so on and उसके बाद हम directly installation process पर प्रसीड कर लेंगे तो फाइलली मेरा phone restart हो चुका है और restart होते सारी उसने वह prompt भी दिखा दिये कि system update file detected तो चली एक बड़ी वह भी confirm कर लेते हैं ऐसी आपके end पर भी आ जाएगा आप यहाँ पर tap-in कीजिए उसके बाद वह दिखा देगा कि जो version 087 है मैं 084-87 के लि जाओगे तो 642 जास इसे tap-in करके ok कर लीजिए अब Android system background में इसे prepare करेगा integrity check करेगा as soon as वो उसे verified कर लेगा तो phone directly reboot हो जाएगा और installation process start हो जाएगी तो finally phone restart हो चुका है अब directly move-in कर जाएगा system update installation wizard पे या screen पे तो finally installing system update section पे हमारा phone प्रसीड कर चुका अब यह nearly about 4-5 minute लेगा किसी case में शाद 5-10 minutes भी ले ले तो कोई बड़ी बात नहीं जस वेट कीजिए और एक और precautionary node अपने phone को restart मत कीजिए ना यह volume rocker buttons के साथ खेलिए जस इसे install होने दीजिए जब तक यह अपने अब restart नहीं हो जाता तो चलिए वेट करते हैं तब तक तो nearly about 10-12 minutes लगे यह particular installation process को complete होने में और साथ की साथ ही phone restart हो चुक है अब वेट कीजिए जब तक यह directly booting नहीं कर जाता to the login screen या home screen तो finally phone successfully booting कर चुक है to the login screen या home screen और आप मेरे phone की screen पर देख पारे finishing system update अब इसे नियर लिए बाट 1-2 minutes लगेंगे और उसके बार एक prompt देखने को मिलेगा कि system update successful तो finally message भी prompt हो चुक है कि successful system update successfully updated to the version 087 and so on तो चलिए मैं आपको एक बार इस settings में जाके भी confirm करवा देता हूं तो आप देख पा रहे हैं कि version ending 087 security patch level 5 September 2020 and so on तो हमने successfully 084-287 में कर लिया just with the OT or delta package इससे पहले कि मैं वीडियो wrap up करूं अगेन दो चीज़े confirm करना चाहूंगा तो camera 2 API में तो कोई change नहीं पहले भी legacy पर थे अब भी legacy पर अगर कोई already level 3 पर तो वह level 3 पर ही रहेगा तो उसके लिए कोई tension की बात नहीं है wide one certification check कर लेते हैं मैं really wait करना हूं कि यार L1 पर आ जाए मेरा L3 से अब स्ट्रेंज हो ही L3 पर ही है अब यह संबह नहीं आ रही है 600 MB की OTA update में उन्होंने दिया क्या ऐसा security patch level के इलावा कुछ और तो देखने को मिला नहीं है जो भी अभी तक change lock में तो जब भी मुझे ऐसा कुछ पता चलेगा तो या तो मैं community page पर डाल दूंगा या फिर मैं I dedicated video बना दूंगा. So this was all from my side related to how to download and manually install the OTA package or I would say delta package for the version 087. So hope you like this video, if you really like this video kindly share this video with your friends and family and apart from this please subscribe to our channel because this will surely motivate us and boost us to create more videos like this in the coming future. Finally it's the time to sign off now, bye for now, thanks. you